Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पीडीएफ आपको मिलने वाला है। ओके, देखिए मैं इस वक्त में आपको पहले ही ये बात बता देना चाहता हूँ कि 27 जनवरी से लेकर 31 जनवरी तक के बीच में आपको बहुत सारे कंटेंट जो हैं यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलने वाले हैं और ये सब आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट पीडीएफ है। जैसे इससे वाल इससे जो पहले मैंने आपको पीडीएफ दिया था जहां पर मैंने आपको 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स के फार्मूला दिया था आपको, जो कि बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं। उम्मीद है कि वो आप लोग वीडियो देखे भी होंगे और उसको डाउनलोड भी कर लिए होंगे पीडीएफ को। यहाँ पर 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट गोल्डन रूल, ये ऐसे रूल हैं जो कि एसएससी में बार बार पूछे जाने वाले रूल्स हैं। ओके, तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप ये 100 रूल्स अच्छे तरीके से याद कर लेते हैं और 4 से 5 बार अगर आप रिवीजन कर लेते हैं तो डेफिनेटली जो है ग्रामर पे आपका अच्छा पकड़ हो जाएगा। समझ गए? क्योंकि जितने भी पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं वो तो इम्पॉर्टेंट हैं ही, उस पार्ट्स ऑफ स्पीच में जो जितने भी इम्पॉर्टेंट रूल्स होते हैं उसको याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो मैं आप सभी से यही बोलना चाहता हूँ कि ये जो 100 रूल्स हैं और इसके साथ में आप खुद का, जैसे कि आप सेल्फ स्टडी जब आप करते हैं तो आप एक जो है सेल्फ स्टडी के टाइम पे एक नोटबुक भी अपने साथ में रखिए और रूल्स को आप नोट डाउन करते चलिए, क्योंकि देखिए 200 ऐसे रूल्स होंगे मोटा मोटी, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम मैं बात करूं 200 ही रूल्स होते हैं। ये 200 रूल्स अगर आप खुद का बना लें, 100 तो यहाँ से हो गए और 100 खुद से आप बना लें तो डेफिनेटली जो है फिर तो कुछ दिक्कत ही नहीं होगा आपको ग्रामर में। समझ गए? फिर भी मैंने कोशिश की है कि जितनी भी इंपॉर्टेंट रूल्स है वो यहाँ पर कवर हो जाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए सबसे पहले तो देखिए कुछ ऐसे नाउन होते हैं जो कि हमेशा सिंगुलर वर्ब जो है उसके साथ यूज होता है। Some nouns always take a singular verb. जैसे कि यहाँ पर सीनरी है, एडवाइस है, इंफॉर्मेशन है, machinery, stationery, furniture, abuse, fuel, ये जितने भी आप देख रहे हैं नाउन्स, इन सब के साथ क्या होगा, सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल किया जाएगा। तो आपको क्या करना है, ये सब को याद कर लेना है कि जहां भी आपको ये सब दिखे तो उसके साथ आप कौन किस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे, सिंगुलर वर्ब का। जैसे यहाँ देखिए the scenery of Kashmir are enchanting, ठीक है। अब यहाँ देखिए आर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर क्योंकि द सीनरी ऑफ कश्मीर था तो यहाँ पर क्या इस्तेमाल होगा, इज का इस्तेमाल होगा। तो करेक्ट यूसेज क्या होगा, यूज जो होगा आपका इज का होगा, आर का नहीं होगा। तो यही सब एग्जाम में आते हैं। जैसे कि ही हैज गिवन एडवाइसेस, यहाँ पे एस लगा दिया है, जबकि यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ एडवाइस ही होगा। समझ रहे हैं? तो ये पहला रूल है। दूसरा रूल क्या है आपका, कि कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो कि जिनका मतलब सिंगुलर मीनिंग होता है, बट वो प्लुरल नाउन्स की तरह और प्लुरल वर्ब की तरह यूज होते हैं। Some nouns are singular in meaning but they are used as plural noun and always take a plural verb. जैसे कि cattle, gentry, women, pleasantry, artillery, people, cavalry, company, police, ये सब क्या हैं? ये सब सिंगुलर हैं, समझ रहे हैं। और इनके साथ जो है प्लुरल नाउन्स और प्लुरल वर्ब का ही इस्तेमाल किया जाएगा। जैसे the cattle is grazing in the ground, तो यहाँ पर कैटल जो कि यहाँ पर आपको सिंगुलर लग रहा है लेकिन सिंगुलर नहीं है, ये प्लुरल ही है। इसके साथ प्लुरल वर्ब का इस्तेमाल किया जाएगा, यानी कि आर जो है यहाँ पर आपका होने वाला है। पुलिस, पुलिस के साथ क्या होगा? हैव का इस्तेमाल किया जाएगा। तो ये सब इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्या है कि some nouns always used in plural form and always take a plural verb. कुछ ऐसे होते हैं जो कि प्लुरल आपको नाउन फॉर्म में होते हैं और उनके साथ प्लुरल वर्ब का भी इस्तेमाल किया जाता है कि where is my trouser, trouser है यहाँ पर आपका आर का इस्तेमाल हो जाएगा। स्पेक्टिकल्स है, इसके साथ भी जो है आपका आर का इस्तेमाल किया जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये सब आप याद करते चलेंगे। नेक्स्ट है आपका कि देयर आर सम नाउन्स, कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो कि इंडिकेट करते हैं length, measure, money, weight, numbers. जब इनके पहले कोई न्यूमेरिकल जो न्यूमेरल होता है वो अगर हम लगा दें तो वो आपका अनचेंज्ड ही होगा। जैसे समझिए कैसे, जैसे यहाँ पे कि it is a five years degree course, तो फाइव यहाँ पर क्या आ गया, नंबर आ गया आपका फाइव, इसके साथ यहाँ पर ईयर्स दिया हुआ है तो ये आपका ईयर ही होगा, समझ गए, ईयर ही होगा, यहाँ ईयर्स नहीं लगाएंगे। जैसे I have seven dozens of shoes, तो यहाँ पर सेवन पहले आ गया है, यानी कि ये आपका डजन ही रहेगा, इसमें एस नहीं लगाएंगे, समझ गए। तो वही यहाँ पर है, ये आप याद कर लेंगे कि जब भी आपका यहाँ पर जैसे कि आपका डजन हो, ईयर हो, हंड्रेड हो, थाउजेंड हो, मिलियंस हो, कुछ भी दिया हुआ, उसके पहले अगर कोई आपका न्यूमरल दिया हुआ हो तो वो आपका अनचेंज्ड ही रहेगा, सेम फॉर्म में रहेगा, ईयर है तो ईयर ही रहेगा, एस नहीं लगाएंगे, समझ गए। नेक्स्ट है कि collective noun such as jury, public, team, committee, government, audience, orchestra, company etc are used both as singular and plural. ये सब जो आप देख रहे हैं कलेक्टिव नाउन, जैसे कि जूरी का बात करते हैं तो जूरी में आपका खुद इमेजिनेशन आपका हो जाएगा कि कुछ लोग होंगे उस जूरी में, पब्लिक है तो कुछ लोग मिलकर पब्लिक बनेंगे, तो ये कलेक्टिव नाउन है, ठीक है, कलेक्टिव नाउन। तो ये जो है आपका क्या दिया हुआ है आपका, ये बोथ सिंगुलर और प्लुरल में होगा, ये उसके यूसेज पे डिपेंड करेगा। जैसे कि the jury was divided into in their opinion, तो जूरी जो है वो डिवाइडेड हो गया है अपने ओपिनियन में।
तो ऑब्वियस सी बात है, अगर यहाँ पर, अगर देखिए जैसे कहने का मतलब क्या है कि अगर ओपिनियन लोगों का सेम होता, समझ गए, अगर ओपिनियन जो है अगर सेम होता तो फिर यहाँ पर वाज सही था, लेकिन क्योंकि ये डिवाइडेड हो गया है, कुछ लोगों का ओपिनियन सही हो सकता है, कुछ ओपिनियन, कुछ लोगों का ओपिनियन गलत हो सकता है, तो ये डिवाइडेड हो चुका है, तब यहाँ पर प्लुरल हम लगाएंगे, वेयर का इस्तेमाल किया जाएगा। तो वही उसके यूसेज पे डिपेंड करेगा। अब जैसे देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि the team have not arrived yet, तो टीम हैव, अब यहाँ पे हैव जो आपका दिया हुआ है तो यहाँ पर क्या होगा, हैज होगा, ठीक है। हैज क्यों होगा, क्योंकि जो टीम है ये पूरी टीम की बात हो रही है, ऐसे समझ गए, ये पूरी टीम की बात हो रही है, वो टीम जो है अभी तक नहीं पहुंचा है, तो ये पूरा टीम है यानी कि कलेक्टिव नाउन्स यहाँ पर हो गया, तो इसके साथ में जो है आप सिंगुलर ही लगाएंगे, प्लुरल नहीं लगाएंगे। समझ में आ रहा है। नेक्स्ट देखिए ये चार्ट आप याद कर लेंगे क्योंकि कुछ ऐसे ऐसे होते हैं जो कि सिंगुलर में कुछ और मतलब होता है और प्लुरल में इसका कुछ मतलब होता है। जैसे एडवाइस दिया हुआ है तो यहाँ पर काउंसिल हो जाएगा और एडवाइसेस यहाँ एस लगा दिए तो उसका मतलब इंफॉर्मेशन हो जाता है। एयर अगर दिया हुआ है तो एटमॉस्फेयर की तरह होता है और एस लगा देंगे तो प्राउड हो जाता है। ऑथोरिटी दिया हुआ है तो कमांड हो जाता है और ऑथोरिटीज दिया हुआ है तो पर्सन्स इन पावर, उस पर्सन के बारे में बात हो रही है जिसके पास पावर है वो चीज़, समझ गए। जैसे कि अगर मैं बोलता हूँ गुड, आप बहुत अच्छे हैं, गुड हैं, तो वाइज के मतलब सेंस में आता है, लेकिन वही अगर मैं एस लगा दूँ, गुड्स लगा दूँ तो प्रॉपर्टी के सेंस में आता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चार्ट है, इसको आप याद कर लेंगे। नेक्स्ट दिया, नेक्स्ट क्या दिया हुआ है कि देखिए कुछ ऐसे टर्म होते हैं जो कि आपको हमेशा कंफ्यूज में रहता है, जैसे कि people are often confuse और they commit mistake in the use of certain nouns. Certain nouns में इनको हमेशा कंफ्यूजन होता है। जैसे कि क्या है, लेक्चररशिप है, यहाँ पे एस लगा दिया गया है, लेक्चररशिप वो एक रॉन्ग है, क्या होगा, लेक्चर्स यहाँ पर शिप होगा, ठीक है, ये आपका हो जाएगा, ठीक है। लेक्चररशिप जो है ये आपका क्या होगा, लेक्चरशिप जो है ये आपका होगा। जैसे फ्री शिप दिया हुआ है तो फ्री शिप दिया हुआ है, देखो फ्री शिप इज रॉन्ग है, फ्री स्टूडेंटशिप जो है ये आपका करेक्ट है, ठीक है, तो ये आपका सही है। नेक्स्ट क्या है आपका, नेक्स्ट दिया हुआ है कि जैसे देखिए जो हाइफनेटेड नाउन्स होते हैं ये प्लुरल फॉर्म में यूज नहीं होते हैं। The hyphenated noun does not have a plural form. जैसे क्या है, he gave me 500 rupees note, यहाँ पे क्या आ गया, 500 रुपीज नोट आ गया, एस लगा दिए, तो वही यहाँ दे रहा है, जो हाइफनेटेड नाउन होगा वो प्लुरल फॉर्म में नहीं होगा, क्या होगा, रुपी नोट आपका सही है। और वैसे भी हम लोगों ने ये चीज़ देखा है कि कोई भी नंबर के पहले अगर यहाँ पर ऐसे 100 है, 1000 है, मिलियन हो, कुछ भी हो, उसके पहले कोई न्यूमरल अगर आपका दिया हुआ है तो वो तो आपका एज इट इज़ रहेगा, तो रुपी में ही होगा। जैसे कि Sumit stays in 5 stars hotel, stars लगा दिया, जबकि होना क्या चाहिए, 5 स्टार होटल ही होना चाहिए।
नेक्स्ट क्या दिया हुआ है कि if a preposition connect two similar nouns, अगर प्रीपोजिशन जो है वो कनेक्ट कर रहा है टू सिमिलर नाउन को, तो जो नाउन होगा the noun is used in singular form, तो नाउन आपका सिंगुलर फॉर्म में होगा और सिंगुलर वर्ब उसके साथ लगेगा। जैसे क्या है कि villages after villages were visited during the last election, तो विलेजेस आफ्टर ये आपका हो गया क्या, यहाँ पर प्रीपोजिशन कनेक्ट कर रहा है दो सिमिलर नाउन को, तो ये हमेशा क्या होगा, सिंगुलर फॉर्म में होगा, विलेज ही होगा, विलेज होगा, समझ गए। और यहाँ पर वेयर की जगह वाज होगा आपका। जैसे कि हम बोलते हैं page after page, page after page हमने बोला, तो पेज आफ्टर पेज बोला मतलब ये सिंगुलर में बोला, और इसके बाद भी जो आएगा ये आपका इज ही आएगा, ठीक है। तो ये चीज आप याद कर लेंगे। नेक्स्ट है आपका the pronoun one must be followed by ones, समझ गए। जो वन आपका अगर जैसे स्टार्टिंग में अगर वन दिया हुआ है कि one must finish his homework in time, तो one must finish one's homework in time, ये जो हिज है ये आपको इसके रिलेटेड में आएगा, फॉलोड किससे होगा, वंस में होगा। ऐसे भी बहुत सारे आपके, आप जब कॉमन एरर बनाएंगे प्रीवियस ईयर का, ये सारे वहीं से आपको मिल जाएंगे। वैसे आपको टेंशन लेना नहीं है, मेरे पास अभी दो ऐसे और भी नोट्स मौजूद हैं जिसको मुझे आपको बहुत जल्द ही प्रोवाइड करना है। ये दोनों नोट्स ऐसे होंगे जिसमें एसएससी का एक ऐसा नोट्स है जिसमें एसएससी का 1997 से लेकर 2018 तक में जितना भी इंपॉर्टेंट रूल्स यूज हुआ है वो वाला पीडीएफ मुझे आपको देना है। फिलहाल ये वाला पीडीएफ तो आपको दे रहे हैं, और एक पूरा चार्ट है, ये वाला भी बहुत अच्छा पीडीएफ है। ये दोनों आपको ग्रामर से रिलेटेड पीडीएफ मुझे देना है। फिलहाल आप देख लें कि when the pronoun each, every, neither, either, anyone, many a, ठीक है, ये जब आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव में सब्जेक्ट के रूप में यूज्ड हो तो पॉजिटिव केस जो है should be third person singular होगा, समझ के। जैसे देखिए each boy and each teacher is required to bring their luggage, होगा क्या, each boy and each teacher is required to bring, their की जगह क्या होगा आपका, हिज हो जाएगा। ये जो देयर दिया हुआ है उसकी जगह क्या होगा आपका, हिज हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है कि देखिए who denotes the subject and whom is used for the object. जो हु होता है ये सब्जेक्ट को डिनोट करता है और हुम जो है ये ऑब्जेक्ट को। जैसे कि it is the subject of a verb, example क्या है, हु जो है it is the subject of a verb है। जैसे कि who gave you the book, ठीक है, तुम्हें ये बुक किसने दिया। Whom is an objective pronoun which is pronoun that receives that the actions of a verb. It is also has two main uses. It is the object of a verb. Example, whom should I call? ठीक है, किसको कॉल करें, ये कंफ्यूजन ऑब्जेक्ट के केस में आ रहा है। तो ये सब चीज़ है आपका।
नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, when two or more singular nouns are connected by either or, neither or और or, the pronoun used is singular. समझ गए, ये वाला तो कितना आपने एरर किया है कि जैसे कि आइदर रोहन और Sohan will give their bike, तो यहाँ हिज होगा आपका। वही कह रहा है आपका कि आइदर और के साथ या नाइदर नॉर के साथ या और के साथ कोई कनेक्टेड हो तो जो प्रोनाउन जो यूज होगा वो आपका सिंगुलर होगा, इसीलिए देयर जो है उसकी जगह पे क्या होगा आपका, हिज होगा। नेक्स्ट क्या है आपका कि when a singular and a plural noun are joined by or nor the pronoun must be plural. जैसे either the student or his teachers failed in his duty, तो इन देयर ड्यूटी होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए व्हेन अ सिंगुलर और प्लुरल नाउन्स, यहाँ पर सिंगुलर नाउन है और प्लुरल नाउन्स है, ये और के साथ कनेक्ट हुआ है, तो जो इसके तुरंत बाद वाला होगा उसके अकॉर्डिंग जो है ये आपका चेंज हो जाएगा। समझ गए। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, whose is used for living thing, living person. जो हुज है ये यूज होता है लिविंग पर्सन के लिए, और जो विच होता है ये नॉन लिविंग के लिए जो है यानी कि ऑब्जेक्ट्स के लिए यूज होता है। जैसे कि which novel did you select, तो which novel did you select, कौन सा नॉवल तुमने सिलेक्ट किया है, तो ये आपका हो जाएगा नॉन लिविंग के लिए आपका आ गया है। और whose photograph is laying there, अब किसी फोटोग्राफ के बारे में बात हो रही है तो ये किसी लिविंग के बारे में ही बात हो रही है, तो ये वहाँ पर तो हुज का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर बहुत सारे आपके दिए हुए हैं, ये सब आप अच्छे से याद कर लें, समझ गए। ये आप इसको डाउनलोड करके पीडीएफ को इसको अच्छे से आप इसका स्टडी कर लें। फिलहाल तो मैंने आपको इतना ही पहले आपको बताया है कि क्या होगा, लेकिन ऐसा है कि जब आप इसको एक बार पढ़ेंगे तो आपको याद ही हो जाएगा। और मैं, मेरा आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि इस पीडीएफ को आप अच्छे से याद कर लें ताकि कोई दिक्कत नहीं हो। बाकी दो इम्पॉर्टेंट और पीडीएफ हैं इंग्लिश ग्रामर के, वो भी मैं आपको देने वाला हूं। अभी बहुत सारे पीडीएफ जो है मैं आपको देने वाला हूं, उसको एकदम लेते रहिए और डाउनलोड करके पढ़ते रहिए। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।